हलो एवरिवान, वेल्पम तो वर यूटूब चैनल, शैम्रोग आदर्श आज आपके लिए एवेर से वर्क्षिट लेकर आई हूँ, क्लास फर्स्ट और सेकेंड के लिए वर्क्षिट मैंने आपसे प्रीवेर स्टीओ में भी का खागा, वर्क्षिट बहुत हलपुल रहती है बच्चों के लिए not even kindergarten but upper grade swallowed बच्चों के लिए भी बहुत हलपुल रहती है वर्क्षिट एक ऐसी है जो जी बीजन होते हैं बच्चों के हर बाब बच्चा भूलता नहीं है थी जो के लिए उसके लिए I prefer most and most वर्क्षिट फर्स वर्क्षिट है fill the blanks with the hide box आप देखोगे मैंने hide box भी दिया है blanks दिये हैं मैंने ये fall कर रखा है आप इसी तरह और भी question सब्चों को देचाते हैं जैसे ही I can dash different shapes different shapes है वो कैसे पता करेगा देखके तो आएगा see I can dash sweet अब वो मीठा है या नहीं वो कैसे पता करेगा with the help of taste I can dash hot milk अब दूद गरन है ये कैसे होगा फील से I can dash sweet fragrance of flower flower की खुश्बू बहुत अच्छी है कैसे पता करेगा smell से I can dash voice voice कैसे पता करेगा है here याने सुन second worksheet है complete the following gender choose from the help box याने आप मैंने पीवेस शीट पे भी आपको help box दिये थे इस शीट पे भी मैंने आपको help box दिये रखें इसलिए help box बच्चे की spellings के लिए help करता है चोटे बच्चे हैं spellings most properly learn नहीं रखते हैं इसके लिए help box उनके लिए helpful है दुसरा इसलिए में अगर हम gender बच्चों के लिए हमेशा easy method देखना चाहिए कि उसे कैसे learn हो इसलिए मैं gender का easy way लेकाएंगू इससे बच्चों को gender बहुत अच्छे से learn होगा और एक आप कहते होगे कि मैं हमेशा वर्कशिप colors में बनाते है because it loves color बच्चों को color से बहुत प्यार है और colorful चीज़ देखिए वह बहुत अच्छे से काम करते हैं आते हैं वर्कशिप इस तंबर 2 पे hand यहां पर मैंने puzzle type में दे रखा है option type में बच्चों को help box में से help मिल जाएगी कि hand का क्या आए आपको उनको guide करना है जब उन्हें याद नहीं आए help, cock, king, queen, boy, girl तो इस तरह आप उसको बोलोगे तो वह बहुत इसली यहां से ढूनके कर लेगा third worksheet है name the following कुछ questions है जिसे answers generally बच्चों को already teachers के पर दानल में करवाती है और बच्चों को यह पता भी होता है जैसे four tables made from milk ऐसी कौन सी चीजे हैं जो दूस से बनी हुई है four vegetables you like to eat आपके बेबी को कौन सी ऐसी चार vegetables पसंद है four fruits you like to eat आपके बेबी को four ऐसे कौन से fruits है तो उससे खाना पसंद है four parts of body normally कोई भी parts of body क्या four parts लिखने है four food items we get from plants ऐसे कौन से four items है जो हमें पेश से मिलते हैं खाने के items I hope you guys like my video if you like my video so do not forget to subscribe my channel and bell icon को दुआ अमर्द भूलेगा जिए दिए डिए नियू वीडियो दिए निटिए कोई त्यू निटिए थैंक्यू बई-बई